जय श्रीमन नारायण गुरु जी जय श्रीमन नारायण।
जय श्रीमन नारायण।
गुरु जी आपने बताया था द्यूतम पानम स्त्रिया सुना, मतलब ये चार चीज़ कलयुग का वास होती है। मैं शेयर मार्केटिंग से पैसा पैदा करता हूँ, मतलब मतलब जैसे शेयर कोई खरीदता हूँ, कुछ पैसे बढ़ जाते हैं उसमें बेच देता हूँ, तो ये क्या कुछ पाप हो जाता है क्या? ये जुआ कहलाता है क्या?
नहीं, जुआ तो है, लेकिन शेयर मार्केट में ये बताइए फायदा ही होता है कि नुकसान भी होता है?
कभी-कभी नुकसान हो जाता है, अगर हिसाब से खेलो तो फ़ायदा ही होता है। मतलब खेलना क्या है, एक मतलब कोई बड़ी कंपनी जैसे उसका मैंने शेयर खरीद लिया और कल उसमें दस रुपये बढ़ गए तो उसको मैंने फिर बेच दिया, तो वो दस रुपये का जो प्रॉफिट होता है बस।
हाँ सही है, लेकिन कई लोग, आप इस बात से सहमत हैं, किसी शेयर मार्केट के चक्कर में कई लोग बर्बाद हो चुके हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल गुरुजी बिल्कुल। ये मेरा मेन जॉब नहीं है, मतलब एक करता हूँ इसको भी।
यदि संभल कर आप करते हैं, है तो ये जुआ ही है, तो जुआ, पर जुआ खेलना पाप है, इसलिए
जी जुआ ही है। हाँ जी जी जी। मेरे पिताजी असल में कहते कि ये कर सकते हो तुम, लेकिन ये जुआ नहीं कहलाता। लेकिन आपसे गुरु मार्ग चाहता हूँ इस बारे में।
यदि जुआ नहीं होता तो फिर सब बर्बाद क्यों हो गए अधिकांश?
बर्बाद क्यों हो गए? सही है सही है।
इसलिए जुआ ही है। और जो बर्बाद हुए हैं उनसे पूछो कि भाई अब खेलोगे?
हाँ, वो कहेंगे नहीं मैं नहीं खेलूंगा।
हाँ, तो ये जुआ ही है एक प्रकार का।
बहुत बहुत कृपा है आपकी प्रभु जी, बहुत बहुत जय श्रीमन नारायण।
खुश रहिए, खुश रहिए। जय श्री नारायण। आएगा।
राधे राधे गुरुदेव।
राधे राधे।
गुरुदेव, मैं दो साल से आपका FACEBOOK से फ्रेंड हुआ, दो साल से आपका KATHA सुन रहा था।
हाँ हाँ
मेरे अंदर काफ़ी परिवर्तन हुआ।
जी
मैं द्वारकाधीश गया था, वहाँ से तुलसी माला लेके फिर राधा राधा श्रीमन नारायण दो नाम का जप चालू किया हूँ।
हाँ जी।
मेरा मन में कई बीता हुआ, मैंने जो बीता हुआ उल्टा व्यवहार है वो मेरे को प्रकट मैंने सामने आता है, वो मेरे को लाइन हल्का डिस्टर्ब कर रहा है।
अच्छा
इसलिए आपका शरण में एक बार आए हैं गुरुदेव।
ठीक है, KATHA सुना करो, सब ठीक होगा।
आपका गुरु मंत्र भी चाहिए गुरुदेव।
हाँ हाँ ले लेना, खुश रहिए बहन।
ओके गुरुदेव। तो लेकिन कभी-कभी मेरा मन में जो बीता हुआ कल वो बार-बार।
KATHA सुना करो, वो याद आएगा, लेकिन उसे याद नहीं करना है। आज ही KATHA में हमने समझाया कि अपने मन को अपने कंट्रोल में करना पड़ेगा कि क्या याद कराना है मन को, क्या याद नहीं कराना। तो मन पर आपका हावी होना आवश्यक है। अभी आपका मन आप पर हावी है, इसलिए वो अपने हिसाब से चला रहा है।
Thank you गुरुदेव.
राधे राधे गुरुजी।
जी बेटा,
गुरुजी मैं लड्डू गोपाल के लिए कपड़ा बनाई हूँ, अपने हाथों से देना चाहती हूँ।
अच्छा ले आओ, यहाँ ले आना बेटा माइक। ये दादाजी खड़े हो जाइए आप, पीले कुर्ते वाले आप।